आपको इस वीडियो में वेलकम करता हूँ। हम मिक्सचर और कंपाउंड के डिफरेंसेस को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो स्टूडेंट्स, मेरे पास है एक ग्लास जिसमें मौजूद है सिर्फ वाटर और दूसरे ग्लास में मौजूद है वाटर और सैंड। वो ग्लास जिसमें सिर्फ वाटर है उसमें कंपाउंड है, राइट? और दूसरे ग्लास में मिक्सचर है वाटर और सैंड का। अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ क्या डिफरेंसेस होते हैं कंपाउंड्स और मिक्सचर्स के दरमियान, क्या आप उन्हें लिस्ट डाउन कर सकते हैं? चलें ये मिलकर करते हैं। Shall we? अगर आप स्क्रीन पर मौजूद टेबल पर नजर डालें, आप नोटिस करेंगे कि पहला डिफरेंस ये है कि, कि एक कंपाउंड बनता है केमिकल कॉम्बिनेशन से, जबकि मिक्सचर बनता है फिजिकली मिक्स करने से कम अज कम दो एलिमेंट्स को। दूसरा डिफरेंस यहाँ पर यह है कि एक कंपाउंड अटेन कर लेता है डिफरेंट फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को जब उसे अपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से कंपेयर किया जाए जो अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं। लेकिन मिक्सचर की प्रॉपर्टीज सेम रहती हैं जब हम उन्हें कंपेयर करते हैं उनके कॉन्स्टिट्यूएंट सब्सटेंसेस से। थर्ड डिफरेंस दरमियान में कंपाउंड और मिक्सचर्स के ये है कि एक कंपाउंड हमेशा मेंटेन रखेगा अपनी फिक्स्ड कॉम्पोजिशन बाय मास, जबकि मिक्सचर को जरूरत नहीं होती किसी भी फिक्स्ड कॉम्पोजिशन की। हम किसी कंपाउंड को सेपरेट नहीं कर सकते इस्तेमाल करने से फिजिकल मींस, मगर मिक्सचर्स को हम सेपरेट कर सकते हैं फिजिकली। और ये है फोर्थ डिफरेंस। फिफ्थ डिफरेंस यहाँ पर कि केमिकल कंपाउंड हमेशा रिप्रेजेंट किया जाता है उसके केमिकल फॉर्मूला से, लेकिन एक मिक्सचर का कोई केमिकल फॉर्मूला नहीं होता। सिक्स्थ डिफरेंस यहाँ पर थोड़ा इंटरेस्टिंग है। कंपाउंड्स हमेशा होते हैं होमोजीनस अपनी कॉम्पोजिशन में, लेकिन अगर ऑब्जर्व करें मिक्सचर्स को, हमें मालूम हुआ कि वो बिहेव करते हैं होमोजीनस की तरह या हेट्रोजीनस की तरह। हमारा लास्ट डिफरेंस सजेस्ट करता है कि कंपाउंड्स के मेल्टिंग पॉइंट फिक्स्ड मगर शार्प होते हैं क्योंकि वो प्योर सब्सटेंसेस होते हैं, जबकि मिक्सचर्स ये प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं करते और उनके मेल्टिंग पॉइंट्स भी फिक्स्ड नहीं होते क्योंकि वो इम्प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। उम्मीद है कि आपको मजा आया होगा इस चैप्टर में नई चीजें सीखकर। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में मजीद कंटेंट के साथ।